Hello students, welcome to Patna Lite. CUET PG का रिजल्ट आ चुका है, आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। जो मार्कशीट जो हुई है, जारी की गई है और जो मार्क्स आए हैं वो किस बेसिस पे आए हैं वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। एक करेक्ट क्वेश्चंस पे फोर मार्क्स मिले हैं। अगर कोई ऐसा क्वेश्चन है जिसके सारे ऑप्शंस करेक्ट है तो उसमें जो एनटीए जो है वो सबको चार मार्क्स देगी। अगर इन केस अगर ऐसा केस आया है जहाँ पे सारे ऑप्शंस गलत हों तो उस केस में भी एनटीए आपको चार मार्क्स देगी। और फिर उसके साथ साथ आपको ये भी बता देना चाहते हैं, अगर आप ऐसा क्वेश्चन जिसमें चारों ऑप्शंस करेक्ट थे और अगर एक क्वेश्चन और उसको क्वेश्चन को आप स्किप कर दिए हैं तो उस केस में आपको एक भी नंबर नहीं मिलेगा। लेकिन अगर वैसे क्वेश्चन में अगर आप एक ऑप्शन पे टिक किए हैं तो उस केस में आपको चार मार्क्स मिल जाएंगे। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो भी रिजल्ट होंगे वो परसेंटाइल बेसिस पे आए हुए हैं और यूनिवर्सिटी जो है वो मेरिट लिस्ट जो जारी करेगी वो परसेंटाइल पे ही जारी रखेगी। आपको हम बता देना चाहते हैं कि सारे कैंडिडेट्स ने कुछ नंबर ऑफ यूनिवर्सिटी चूज़ किया होगा जो कि आपके स्कोर कार्ड में नीचे में रिफ्लेक्ट होगा, तो वो वो कैंडिडेट्स उस उस कॉलेज में जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के बाद क्या होगा, कॉलेजेस जो है वो मेरिट लिस्ट जारी करेगी और मेरिट लिस्ट जारी करने के बाद आपका ADMISSION PROCESS होगा। लाइक अगर मैं बता देना चाहता हूँ, अगर हम हाइपोथेटिकली एक बात कर लेते हैं, लाइक बीएचयू की बात करते हैं, अगर बीएचयू के केस में अगर टोटल 1000 कैंडिडेट्स ने उनके पोर्टल पर जाकर रजिस्ट्रेशन किया तो 1000 स्टूडेंट्स का एक मेरिट लिस्ट होगा, उसमें रैंकिंग दी जाएगी और रैंकिंग के बेसिस में ही फिर आपका जाकर के एडमिशन होगा। सो हम आपको बता देना चाहते हैं कि जो भी नेक्स्ट होगा रजिस्ट्रेशन होगा कॉलेज का, सो आप अपडेटेड रहें, कॉलेज की वेबसाइट पर विजिट करें रेगुलर और किसी भी तरीके का इन्फॉर्मेशन आता है आप रेगुलरली उस पर देखते रहें और अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लें। कॉलेज जो है वो परसेंटाइल के बेसिस पे अपना मेरिट लिस्ट बनाएगी। अगर एक कॉलेज है वहाँ पे जो भी आपके मार्क्स होंगे स्कोर कार्ड के वो आप अपलोड करेंगे तो उस स्कोर कार्ड के बेसिस पे ही वो एक मेरिट लिस्ट जारी करके फिर आपका जो डिस्प्ले करेगी वो मेरिट लिस्ट और उस बेसिस में ही सबका एडमिशन होगा। आगे भी आपको फर्दर कोई भी डाउट हो जाता है CUET PG से रिलेटेड तो आप हमें बिल्कुल ही आप कॉल बैक कर सकते हैं, हमारे अबाउट सेक्शन में हमारा नंबर है। आप, आपको कुछ हम गाइडेंस दे देना चाहते हैं रजिस्ट्रेशन करने से पहले कि CUET PG का रजिस्ट्रेशन करने से पहले। देखिए CUET PG का जब रजिस्ट्रेशन करिएगा तो आप अच्छे से करिएगा, जो भी आप उसमें इनपुट डालिएगा एररलेस इनपुट डालिएगा, क्योंकि अगर आप किसी भी प्रकार का एरर डालते हैं, लाइक अगर आपका डेट ऑफ बर्थ में अगर कोई इशू, गलत डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा तो आपको एडमिशन के टाइम में दिक्कत हो सकती है। अगर आपके कास्ट सर्टिफिकेट है, ओबीसी सर्टिफिकेट है, ईडब्ल्यू सर्टिफिकेट है, तो उसके नंबर्स अच्छे से डालिएगा, एक्यूरेट नंबर डालिएगा। जो भी इनपुट होगा, जो भी इनपुट मांगे जाएंगे वो एक्यूरेट तरीके से जाएगा। किसी भी तरीके का लाइक अगर आपका ग्रेजुएशन का है, प्रोविजनल सर्टिफिकेट वगैरह हो गए, वो सब भी चीज़ें आपके पास होने चाहिए एडमिशन से पहले, because जब आप काउंसलिंग कराते हैं और जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करते हैं तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स की नीड कंपलसरी पड़ जाती है। सो, ये सब महत्वपूर्ण बातें हैं जो कि हमें सी टी पी जी से रिलेटेड जाननी ज़रूरी है। हम हम ये आशा करते हैं कि आप सबके रिजल्ट बेहतर होंगे और आप जिस कॉलेज के लिए टारगेट कर रहे होंगे उसमें आपका एडमिशन हो जाएगा। सो don't worry, आप कॉलेज का जो भी नया नोटिफिकेशन आए उस पर जाइए और रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करिए। सबसे पहला स्टेप हो जाता है किसी भी काउंसलिंग प्रोसीजर से पहले। सो, अपना रजिस्ट्रेशन करिए, उसके बाद काउंसलिंग स्टार्ट होंगे और काउंसलिंग में different number of merit list बनेंगे, जिसमें हो सकता है merit one, merit two, merit three, और फिर उसके बाद फोर्थ राउंड भी होता है। तो उस बेसिस पे एडमिशन होगा। So all the best every aspirants और आप अपना रजिस्ट्रेशन जो नेक्स्ट आएगा वो कॉलेज वेबसाइट पर रेगुलर विजिट करके अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करिए। और नेक्स्ट अपडेट जो भी सी टी पी जी से रिलेटेड होगा हम जरूर इस चैनल पर अपडेट करें अप करेंगे। नेक्स्ट किसी भी तरह के डाउट्स एंड क्वेरी के लिए आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हमें ज़रूर अपना मार्क्स बताइए कि आपका कितना मार्क्स रहा सी टी पी जी में। All the best aspirant and इस तरह के अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए Patna Lite.